ज्ञान माता सेवाभावी संस्थान पुणे द्वारा सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 और ऑनलाइन प्रशिक्षण जल्द ही रालेगण सिद्धि तालुका पारनेर जिला अहमदनगर में शुरू हो रहा है।
माता सेवाभावी संस्था ऑनलाइन चैनल के माध्यम से पूरे महाराष्ट्र में सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 पर गूगल मीट के माध्यम से कई लोगों को प्रशिक्षित कर रही है। इसे बड़ी प्रतिक्रिया मिली है। कई प्रशिक्षकों चाहते हैं कि उक्त प्रशिक्षण महाराष्ट्र में ऑफलाइन आयोजित किया जाए। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के लिए वरिष्ठ समाज सेवी पद्म भूषण अन्ना हजारे ने काफ़ी मेहनत की है और अन्ना हजारे की सफलता के बाद 15 जून 2005 को भूख हड़ताल कर पूरे देश को सूचना का अधिकार कानून 2005 मिल गया। नागरिकों को मिला कानून का ये बड़ा हथियार है। सरकारी मामलों में पारदर्शिता लाने और नागरिकों की भागीदारी बढ़ाने के लिए इस कानून का व्यापक रूप से इस्तेमाल किया गया। इस कानून को 17 साल पूरे हो चुके हैं और कानून का जितना प्रचार प्रसार होना चाहिए उतना नहीं हुआ। अभिव्यक्ति की आज़ादी से नागरिकों को यह कानून मिला। अन्ना हजारे ने उक्त अधिनियम के प्रचार में बहुत योगदान दिया है। कई सूचना अधिकार नागरिकों ने राय व्यक्त की कि रालेगण सिद्धि को सूचना के अधिकार का केंद्र बनाया जाए। बहुत से लोग खुश हैं कि रालेगण सिद्धि सूचना के अधिकार का ऊर्जा केंद्र बन रहा है। हाल ही में 22 जनवरी 2023 को रालेगण सिद्धि में नागरिकों को सूचना का अधिकार का पहला बड़ा सम्मेलन आयोजित किया गया था। वरिष्ठ सामाजिक कार्यकर्ता पद्म भूषण अन्ना हजारे ने नागरिकों से अनुरोध किया कि सूचना का अधिकार कानून को घर घर पहुंचाने का काम किया जाए। अन्ना हजारे ने अपने मौलिक मार्गदर्शन में कानून के लिए प्रयास करते हुए कानून का प्रचार जारी रखने, कानून के प्रति जन जागरूकता पैदा करने और आज की युवा पीढ़ी को कानून का अधिकतम उपयोग करने के लिए प्रेरित करने की बात कही है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए ज्ञान माता सेवा भावी संस्थान ने रालेगण सिद्धि में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 पर दो दिवसीय ऑफलाइन प्रशिक्षण शुरू करने का निर्णय लिया है। इस कार्यक्रम की अनुमति अन्ना हजारे ने दी। Bureau report, BCN news.